अब हम बात करेंगे schedule 9। देखो schedule 8 तक जो है वो हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में थी, उसके बाद में जो, अ, schedule है चार schedule 9, 10th, 11, 12th, ये बाद में जोड़ी गई अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। तो सबसे पहले तो कौन सी schedule जो है कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से जुड़ी, जोड़ी गई ये भी आपको याद होना चाहिए, और कौन सी schedule में किस बात के बारे में बताया गया है। देखो schedule को लेकर क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछ लेते हैं कि तीन चार schedule आपको दे देंगे, कौन सी schedule में किसके बारे में बताया गया है, ये आपको मैच द फॉलोइंग में भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो आपको क्लियरली भी ध्यान होना चाहिए कि कौन सी schedule में क्या बात बताई गई है। तो देखो schedule 9 जो है उसमें कुछ ऐसे पार्लियामेंट्री एक्ट रखे गए हैं जिनको जुडिशियल रिव्यू से प्रोटेक्शन दिया गया है। जुडिशियल रिव्यू क्या होता है पहले तो आप ये समझिए, पहले तो आप ये समझिए कि पार्लियामेंट्री एक्ट क्या होता है। देखो हमारी पार्लियामेंट होती है, पार्लियामेंट के अलग-अलग सेशन होते हैं, उसमें टाइम टू टाइम जो है अलग-अलग बातों को लेकर के कुछ बिल रखे जाते हैं। अब ये बिल जो है पार्लियामेंट के दोनों सेशन लोकसभा राज्यसभा में पास हो जाते हैं, फिर प्रेसिडेंट जो है इनको अपना अप्रूवल देता है, तो ये बिल जो है बन जाते हैं एक्ट। ओके, अब कुछ ऐसे एक्ट जिनको रखा गया है schedule 9 में ताकि उनका जुडिशियल रिव्यू ना किया जा सके। जुडिशियल रिव्यू जो है वो जुडिशरी की हमारी पावर होती है। हमारे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो है उनके पास में पावर है कि अगर पार्लियामेंट या स्टेट ने कुछ ऐसे रूल्स बना दिए जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ हैं तो जुडिशरी क्या करती है, उन लोग को जो है, उन एक्ट को जो है वो रिव्यू करती है और देखती है कि अरे ये तो खिलाफ बना दिए या फिर सही बनाए हैं तो उनको अप्रूवल दे देते हैं कि हाँ ये सही है, आप इनको रेगुलर कर सकते हो। जैसे कि आप एग्जांपल देखिए N J A C, present time में हमारे जो जुडिशरी है उनमें जजेस का अपॉइंटमेंट होता है कोलेजियम सिस्टम के थ्रू। 2015 में गवर्नमेंट ने क्या बोला, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, कि हम एक नया सिस्टम लाएंगे एन जे ए सी, जिसमें गवर्नमेंट के भी कुछ मेंबर रहेंगे और कुछ जुडिशरी के मेंबर रहेंगे, एक कमीशन बने और इसके थ्रू जो है वो क्या बनाया जाए, जजेस की अपॉइंटमेंट किया जाए। लेकिन इसको जो है वो जुडिशरी ने ये ninety ninth constitutional amendment act के थ्रू जो है ये एक्ट पास किया गया, इसको से-, अ, सुप्रीम कोर्ट ने बना दिया, ख़त्म कर दिया, बोले भाई ये जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है। ओके, तो इस तरीके से कोई भी एक्ट जो है अगर पार्लियामेंट ने बना दिया और अगर जुडिशरी को लगता है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ है तो उसको खत्म किया जा सकता है, और ये पावर आती है जुडिशरी के पास में जुडिशियल रिव्यू के थ्रू। तो कुछ ऐसे एक्ट बनाए गए जिनको प्रोटेक्शन दिया गया कि जुडिशरी जो है इनका जुडिशियल रिव्यू नहीं कर सकती, और उनके लिए बना दी गई schedule 9। बेसिक कारण क्या था, क्यों बनाने की जरूरत पड़ी इस तरीके के पार्लियामेंट एक्ट? देखो हमारा इंडिया जब इंडिपेंडेंट हुआ तो जमींदारी सिस्टम था हमारे इंडिया में।
अब जमींदारी सिस्टम जो था, तो जमींदारी सिस्टम में लोगों के पास में बहुत सारे जो जमींदार थे उनके पास बहुत ज़्यादा ज़्यादा ज़मीन थी, तो एक तरीके से जो प्रॉपर्टी है वो कुछ लोगों के पास ज़्यादा, कुछ लोगों के पास कम। तो इसके लिए गवर्नमेंट ने सोचा कि जमींदारी सिस्टम को हम ख़त्म करेंगे, लेकिन उस टाइम जो है राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो आर्टिकल 31 के अंडर हमारा फंडामेंटल राइट था। तो गवर्नमेंट को लगा कि अगर हम जमींदारी सिस्टम को अबोलिश करेंगे तो लोग जो है फंडामेंटल राइट को बेसिस बना करके जुडिशरी में चले जाएंगे और जुडिशरी जो है वो खत्म कर देगी हमारे लॉ को। तो उन्होंने बोला कि क्यों ना हम एक ऐसी schedule बनाएं जहां पर इन सारे एक्ट को रखें और फिर उनके लिए बोला जाए कि इनको आप जुडिशियल रिव्यू नहीं करवा सकते हो, मतलब आप जुडिशरी जो है इसमें इंटरवीन नहीं कर सकती है। ओके, तो यहाँ पर इस तरीके से schedule 9 आई और जमींदारी सिस्टम को अबोलिश करने के लिए जो है वो schedule 9 को लाया गया। फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1951 के थ्रू जो है इसको लाया गया। ओरिजिनली schedule 9 में जो है वो 13 लो रखे गए और टाइम के साथ में फिर गवर्नमेंट को जब भी कोई ऐसा लो बनाना कि जुडिशरी इसमें इंटरवीन ना करे तो उसको उन्होंने रख दिया schedule 9 में। इस तरीके से इसकी संख्या जो है बहुत ज़्यादा बढ़ गई। मैं schedule 9 में बहुत सारे लो जो है वो रखे गए। अब 2007 आता है, जुडिशरी को लगता है कि यार ऐसे तो गवर्नमेंट जो है वो गड़बड़ कर रही है, वो तो कोई भी लॉ बनाएगी और schedule 9 में रख देगी और हम उसका जुडिशियल रिव्यू भी नहीं कर पाएंगे। 2007 में केस होता है I R Coelho case. इस केस में जुडिशरी बोल देती है कि भाई 24 अप्रैल 1953, 1973 को जो है केशवानंद भारती केस जो है उसमें जुडिशरी ने अपना आंसर दिया और जुडिशरी ने बोला basic structure of the constitution, ये एक बेसिक प्रोविजन रखा। और ये जो जुडिशियल रिव्यू जो है ना वो भी किसमें आता है, बेसिक स्ट्रक्चर में। मतलब केशवानंद भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक बात बोली कि जो भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक प्रोविजन है उनको पार्लियामेंट जो है वो कभी खत्म नहीं कर सकती। अब schedule 9 में क्या कर दिया गया, जुडिशियल रिव्यू क्या है, हमारा बेसिक स्ट्रक्चर है और schedule 9 के बेसिस पर बेसिक स्ट्रक्चर को यहाँ पर रोका जा रहा है। तो जुडिशरी ने बोल दिया कि 24 अप्रैल 1973 से पहले आपने जो भी एक्ट schedule 9 में रखे उनको तो हम प्रोटेक्शन दे देंगे जुडिशियल रिव्यू से, लेकिन उसके बाद में क्योंकि यहाँ पर तो बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेप्ट आ गया था और judicial review basic concept, basic structure का पार्ट है, तो हम जो है इसके बाद में जो भी लॉ आपने यहाँ पर रखे हैं schedule 9 में उनको हम जुडिशियल रिव्यू जो है किया जा सकता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। तो अब अगर गवर्नमेंट प्रेजेंट टाइम में कोई भी गवर्नमेंट अगर schedule 9 में कोई एक्ट रखती है तो उसका कोई मतलब नहीं है, जुडिशरी जो है उसको रिव्यू कर सकती है। ओके, तो ये schedule 9 है।